आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 2nd semester के शिक्षा शास्त्र यानी एजुकेशन के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जितने भी क्वेश्चन होंगे वो एमसीक्यू बेस पे होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, बहुविकल्पीय जिनको बोलते हैं। और वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है, इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपके एग्जाम में आने की उम्मीद है। तो देख लीजिए, बीए प्रथम वर्ष यानी कि BA 1st year है, सेमेस्टर आपका द्वितीय यानी कि सेकेंड सेमेस्टर, सब्जेक्ट शिक्षा शास्त्र एजुकेशन है। और प्रश्न पत्र का नाम है भारतीय शिक्षा पद्धति का विकास एवं चुनौतियाँ, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं डेवलपमेंट एंड चैलेंजेस, ठीक है, challenges of Indian education system. तो चलिए बिना देर के वीडियो पे हम आगे बढ़ते हैं और एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि आरटीई का पूरा नाम बताइए, ठीक है। तो आरटी का पूरा नाम क्या होता है, पूर्ण रूप क्या होता है, वही आपको बताना है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, लेकिन जो सही जवाब होगा वो आपको टिक करना होगा, ठीक है। तो बहुत ऑप्शन पे हम मेन फोकस करेंगे, जो सही होगा उसकी ओर, क्योंकि वीडियो ज़्यादा इससे लंबी नहीं होगी। तो आरटीई का पूरा नाम जो होता है वो राइट, ठीक है, राइट टू एजुकेशन होता, सही जवाब होगा C number, right to education, ठीक है, यही होता आरटीई का पूरा पूरा नाम। अगला प्रश्न है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम, जिसको आरटीई बोलते हैं, ये कब लागू किया गया था? तो ये लागू किया गया था एक अप्रैल उन्नीस सौ, सॉरी, एक अप्रैल दो हज़ार दस को, इसलिए सही जवाब इसका ए होगा, ध्यान रखेंगे एक अप्रैल 2010 को ये लागू किया गया था आरटीई, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2010 में क्या प्रावधान किया गया है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका होगा क्या नियम बनाया गया, क्या प्रावधान है। तो इसमें प्रावधान यही बनाया गया कि छः से चौदह वर्ष के आयु के बच्चे के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया, व्यवस्था की गई है, ठीक है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2010 में जो प्रावधान किया गया उसमें यही लिखा है साफ साफ कि छः से चौदह वर्ष की आयु के जो भी बच्चे हैं उनको निःशुल्क यानी कि फ्री और ज़रूरी शिक्षा प्रदान की जाएगी, ये व्यवस्था की गई, प्रावधान किया गया। अगला प्रश्न है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2010 के प्रमुख उद्देश्य कौन से हैं? तो भाई शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2010 के प्रमुख उद्देश्य हैं। पहला है कि प्राथमिक स्तरों पर सभी बालकों एवं बालिकाओं को, बालक जो बालिकाएं हैं इनको निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाएगी और उत्तम माध्यमिक शिक्षा के लिए अवसरों में सार्वभौम बनाना है। कमजोर वर्गों के अतिरिक्त वंचित वर्गों को सम्मिलित करके माध्यमिक शिक्षा को, ठीक है, समान बनाना है, ठीक है। इसलिए सही जवाब इसका होगा उपरोक्त में से सभी, क्योंकि भाई ये सभी उद्देश्य हैं। एक कोई भी अगर शिक्षा होती है या फिर कोई भी शिक्षा अधिकार होते हैं तो सबके जो क्या होते हैं कि कई सारे उसके उद्देश्य होते हैं। तो ये प्रमुख उद्देश्य हैं, पहला भी है, दूसरा भी है, तीसरा भी है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी, ठीक है। डी नंबर सिलेक्ट कर देंगे अगर इस तरह का प्रश्न देखने को मिला तो। अगला प्रश्न है कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण हेतु प्रमुख योजनाएं बनाई गई, कौन सी योजना बनाई गई वो आपको बताना है। तो सही जवाब हो जाएगा भैया, विद्यालयों के लिए सार्वभौम व्यवस्था की गई है, सार्वभौम नामांकन किया गया है, सार्वजनिक रूप से विद्यालय में बच्चों को रोके रहना है, मतलब जो नियम कानून है, तो ये सभी प्रमुख योजनाएं बनाई गई हैं, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से सभी डी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सार्वजनिक नामांकन के लक्ष्य की प्राप्ति में कौन सी बाधा नहीं है? तो सार्वजनिक नामांकन के लक्ष्य की प्राप्ति में जो बाधा नहीं है उस बाधा का नाम है धार्मिक समानता, यही सही जवाब होगा डी नंबर। अगला कि प्राथमिक शिक्षा का राष्ट्रीय पोषाहार सहायता कार्यक्रम देश में पहली बार किस सन में लागू किया गया? तो ध्यान रखेंगे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचासी को ये लागू किया गया था। क्या लागू किया गया था? शिक्षा का राष्ट्रीय पोषाहार सहायता कार्यक्रम, ठीक है, देश में ये लागू किया गया था। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्न में से किस समिति ने कहा कि अपव्यय से हमारा तात्पर्य बालकों को उनकी शिक्षा पूर्ण होने से पूर्व ही किसी कक्षा से हटा लेने से है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी हार्टंग समिति का, ठीक है, हार्टंग समिति, यही सही जवाब होगा। अगला कि अवरोधन का अर्थ क्या होता है? तो अवरोधन का मतलब होता है कि किसी कक्षा में फेल हो जाना, तो उसको बोलते हैं अवरोधन, ध्यान रखेंगे। अगला कि शिक्षा में अपव्यय से क्या मतलब होता है, क्या आशय होता है? तो शिक्षा में अपव्यय का मतलब होता है बीच में पढ़ाई छोड़ देना, यही होता है अपव्यय का मतलब, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि अपने राज्य में प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने की घोषणा किसने की है, कौन से विद्वान ने की है, विद्वान का नाम बताना है। तो सही जवाब आपको मालूम तो बेशक कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। चार ऑप्शन है, पहला महारा पहला जो है यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा मैकाले, लॉर्ड रिपन, और आपको अगला ऑप्शन महाराजा बड़ौदा, और अगला है लॉर्ड कर्जन। तो सही जवाब होगा महाराजा बड़ौदा ने ये क्या किया है, अपने राज्य में प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने की घोषणा की है इन्होंने, महाराजा बड़ौदा ने की थी, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में प्राथमिक शिक्षा यानी कि पहली जो शुरुआती परीक्षा मतलब शिक्षा जो होती है बच्चों को दी जाती है, ये निःशुल्क तथा अनिवार्य करने का प्रथम प्रयास किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि ठीक है हमारे देश की स्वतंत्रता में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो इन्होंने ये सबसे पहले इनका ही निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के बारे में इनका प्रयास था, गोपाल कृष्ण गोखले का। सही जवाब ये होगा। अगला कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण का अर्थ क्या होता है? तो प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण का जो अर्थ होता है ये होता है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए मुफ्त एवं मुफ्त यानी कि फ्री एवं अनिवार्य शिक्षा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से प्रारंभिक शिक्षा की समस्या कौन सी है? तो जो शुरुआती की शिक्षा होती, प्रारंभिक शिक्षा होती, उसकी जो आ, कमी है, ठीक है, वो यहाँ पर समस्या कौन सी है आपको बताना है। तो जो चौदह नंबर प्रश्न इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, मध्याह्न भोजन, ठीक है, मतलब कि सभी प्रकार के, मतलब कि मध्याह्न भोजन, इस बात को ध्यान रखेंगे, ये बहुत बड़ी समस्या है।
अगला अलग हालांकि क्वेश्चन आने की उम्मीद कम है, लेकिन फिलहाल जान लाइए, अगर ये आएगा तो आप लोग मध्याह्न भोजन सेलेक्ट करेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि प्रारंभिक शिक्षा की समस्या को दूर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रयास उचित नहीं है? तो जो उचित नहीं है वो आपको बताना है, प्रयास कौन सा उचित नहीं है, वो है धार्मिक शिक्षा प्रदान करके। यही एक है, किसी भी धर्म के विरुद्ध आपको बहकाया ना जाए या फिर किसी धर्म के प्रति आपको इतना ज़्यादा भी लगाव ना दे दिया जाए ताकि आप किसी दूसरे धर्म का बहिष्कार करें, तो धार्मिक शिक्षा धार्मिक शिक्षा प्रदान करके, ठीक है। अगर धार्मिक के बारे में, धर्म के बारे में नॉलेज रहे तो आप लोग बराबर हर चीज़ का सम्मान करेंगे। अगला प्रश्न है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं इसलिए हम पढ़ेंगे नहीं, इग्नोर ही कर देंगे इतना बड़ा, लेकिन आएगा नहीं क्वेश्चन ये वाला, ठीक है। अगला है कि प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा, जिसको ठीक है ई सी सी ई में किस प्रकार आधारित शिक्षा को शामिल किया गया है, ठीक है। तो प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा में जिस पे आधारित शिक्षा को शामिल किया गया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, उसका नाम है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुआयामी एवं बहुस्तरीय शिक्षा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किस अभियान एवं अधिनियम के पहल के माध्यम से भारत ने हाल के वर्षों में प्राथमिक शिक्षा में लगभग सभी बच्चों का नामांकन प्राप्त करने में, ठीक है, नामांकन प्राप्त करने में उल्लेखनीय प्रगति की है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपको बताना है, इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। अट्ठारह का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर उपर्युक्त में से दोनों, क्योंकि पहला सर्व शिक्षा अभियान जिसको अब समग्र शिक्षा बोलते हैं और दूसरा शिक्षा का अधिकार अधिनियम, ठीक है, सही जवाब इसका उपयुक्त में से दोनों होगा, सी नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि ई सी सी ई का समग्र उद्देश्य बच्चों का विकास करना है, ठीक है, तो ये कौन सा विकास के अंतर्गत आएगा? तो ये आएगा शारीरिक भौतिक का विकास भी होना चाहिए, संज्ञानात्मक विकास भी होना चाहिए, समाज संवेगात्मक, ठीक है, नैतिक विकास एवं संवाद हित प्रारंभिक भाषा, ये सभी जरूरी हैं, इसलिए सही जवाब इसका कौन सा होगा बताइए कमेंट सेक्शन में। सही जवाब होगा इसका डी नंबर, उपरोक्त में से सभी। अगला है कि ई सी सी ई पाठ्यक्रम और शिक्षण विधि की जिम्मेदारी किस मंत्रालय की होगी, ये आपको बताना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सही जवाब बताइए अगर आपको मालूम है तो, ठीक है। चलिए सही जवाब बताइए अगर मालूम है तो। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ठीक है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। अगला है कि देश के या फिर देश प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में विषमता क्यों दिखलाई पड़ती है, मतलब कि देश में जो प्राथमिक शिक्षा है या प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही रॉन्ग चीज़ें देखने को मिलती हैं, बहुत ही कम सेवाएं मिल रही हैं, यानी कि विषमता जिसको बोलते हैं, क्यों देखने को पड़ती हैं, कभी-कभी समस्या हो जाती है, ठीक है। तो उसका मुख्य रीज़न ये है, ध्यान रखेंगे कि शिक्षा की समान राष्ट्रीय नीति का निर्माण न होने के कारण ये सब आपको समस्याएँ दिखलाई पड़ती हैं। अलग संविधान के किस धारा के अनुसार संविधान लागू होने के दस वर्ष के अंदर चौदह वर्ष के आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई है, ठीक है। कौन से धारा में आपको बताना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सही जवाब बताइए। सही जवाब इसका बताना है आप सभी को। सही जवाब होगा धारा पैंतालीस के अनुसार, बी नंबर सही जवाब होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संविधान के किस धारा के अनुसार संपूर्ण देश के दुर्बल पिछड़े वर्गों के आर्थिक हितों की सुरक्षा, सामाजिक अन्याय एवं सब प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा की बात कही गई है, किस धारा में? तो ये जो बात है ये कही गई है, ध्यान रखेंगे, धारा छियालीस के अनुसार कही गई है बात। अगला कि किसके कारण बालकों को शिक्षा के प्रारंभिक स्तर पर ऐसे अवसर प्राप्त नहीं हो पाते जो समाज के उच्च वर्गों को प्राप्त होते हैं। इसमें आपको ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही होगा उसे आपको टिक करना होगा। मैंने सामाजिक विसंगतियाँ, धार्मिकता, राजनीतिक कारण, पारिवारिक कारण। तो सही जवाब आपको बताना है, अगर आप मालूम है तो ज़रूर बताएँ। सही जवाब इसका हो जाएगा सामाजिक विसंगतियाँ, ए नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किस कारण बालक शिक्षा प्राप्त हेतु प्रारंभिक स्तर पर प्रवेश से वंचित हो जाते हैं, ठीक है, किस वजह से? तो सही जवाब इसका है कि अशिक्षित पेरेंट्स यानी माता पिता के होने का होने के कारण ये समस्या आती है। अगला कि यदि कक्षा कक्ष में प्रयुक्त भाषा के व्यवधान के कारण विद्यार्थी कठिनाई का अनुभव कर सकते हैं, ठीक है, तो उसे ही इसको कहते हैं। तो मतलब कि उसे क्या कहते हैं आपको बताना है। तो यदि कक्ष में प्रयुक्त भाषा के व्यवधान के कारण विद्यार्थी कठिनाई का अनुभव कर सकते हैं तो इसको कहा जाएगा, ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा भाष, ठीक है, भाषिक असमानता सही जवाब हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि केंद्र तथा राज्य सरकारों ने कहा था कि शिक्षा पहुंचाने के लिए असंख्य प्रावधान बनाए हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा बच्चों के द्वार तक शिक्षा, यानी कि घर तक। ये आप सभी को मालूम कि होम ट्यूशन चलते भी हैं। अगला क्वेश्चन है कि बालक बालिकाओं के बीच शिक्षा का अंतर तक से चला जा रहा है, मतलब कि बालक बालिकाओं के बीच शिक्षा का अंतर तक से चला जा रहा है, वो कौन सा है, कब से? प्राचीन काल तक से चला जा रहा है, फिर मध्यकाल तक से चला जा रहा है, बौद्धकालीन से या आधुनिक। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए कमेंट सेक्शन में, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्राचीन काल से, ठीक है। अगला कि प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक अवसरों की असमानता का कारण निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है, ठीक है, आपको बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक ही क्षेत्र में विभिन्न स्तर एवं गुणवत्ता के विद्यार्थियों का न होना, ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर। तो प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक अवसरों की असमानता का कारण निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है, तो जो कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। उनतीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक ही क्षेत्र में विभिन्न स्तर एवं गुणवत्ता के विद्यालयों का होना ये ज़रूरी है। अगला कि किस प्रकार की शिक्षा का प्रारंभ प्राथमिक कक्षाओं में करना चाहिए, शुरुआती के जो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, अंतर्वर्गीय शिक्षा देनी चाहिए, फिर करवानी चाहिए। अगला कि शिक्षा न केवल किसी का प्राधिकार है और न ही किसी के द्वार की जा रही कृपा, यह बात किस अनुच्छेद में सुनिश्चित किया गया है? तो ये बात जो है वो अनुच्छेद ध्यान रखेंगे इक्कीस ए में इसको सुनिश्चित किया गया, ध्यान रखेंगे, सी नंबर सही जवाब। अगला कि भारतीय संविधान में किसके अंतर्गत उल्लेख किया गया है कि सरकार का यह दायित्व है कि समस्त बच्चों को समान शैक्षणिक सुविधाएँ प्रदान की जाएँ, ठीक है। इसमें कौन सही होगा, नीति निर्देशक तत्व या फिर मूल अधिकार या फिर मूल कर्तव्य, फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो बत्तीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा नीति निर्देशक तत्व। तो नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत सब कुछ आएगा, ध्यान रखेंगे। सही क्वेश्चन है और सही आप लोगों के लिए है भी ये वीडियो, ठीक है, और इम्पोर्टेंट है, आप लोग जानते हैं जैसा कि। तो शिक्षा न केवल किसी का प्राधिकार है, न किसी के द्वारा की जा रही कृपा, यह बात किसी अनुच्छेद में सुनिश्चित की गई, आपको बताना है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद ट्वेंटी वन ए, ठीक है, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि भारतीय संविधान में किसके अंतर्गत उल्लेख किया गया है कि सरकार का यह दायित्व है कि समस्त ठीक है, समस्त बच्चों को समान शैक्षिक सुविधाएँ प्रदान की जाएँ, ठीक है, तो ये बात कही गई है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ, कि भारतीय संविधान के अंतर्गत उल्लेख किया गया सरकार का यह दायित्व है कि समस्त बच्चों को समान शैक्षिक सुविधाएँ प्रदान की जाएँ, तो कौन सा सही होगा? सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। अगला क्वेश्चन है कि प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने में किसकी भूमिका का अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, मतलब कि भूमिका किसका रोल होता है, तो सही जवाब इसका आपको बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समाज। अगला कि प्राथमिक स्तर पर शैक्षिक अवसरों की क्षमता की समस्या हेतु कौन सा बिंदु उत्तरदायी नहीं है, ठीक है, तो वो है उचित शिक्षा, सही जवाब डी होगा। अगला है कि किस स्तर पर शिक्षा प्राप्त में अवयव एवं अवरोधन की समस्या भीषण रूप से प्रभावी है, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा पैंतीस नंबर का सही जवाब होगा, बताइए कमेंट सेक्शन में, प्राथमिक स्तर पर, ठीक है। अगला है कि एक से अधिक भाषाओं का प्रयोग किसी व्यक्ति द्वारा या व्यक्तियों के समूह द्वारा करने को क्या कहते हैं, ठीक है, तो इस जो प्रोसेस है इसको कहा जाता है बहुभाषावाद, बी नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्येक स्तर पर भाषावाद को समाप्त करके प्रारंभिक शिक्षा किस भाषा में है, ठीक है, तो जो सही जवाब होगा इसका हो जाएगा मातृभाषा में, ठीक है, डी नंबर। अगला है कि जब विद्यार्थियों का प्रवेश प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने हेतु प्राथमिक विद्यालय में होता है तो उस समय उन्हें किसे समझने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है, तो सही जवाब इसका अड़तीस का हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, स्कूल की भाषा।
सही जवाब होगा ए नंबर। अगला है कि गृह भाषा एवं विद्यालय की भाषा में अंतर होने से प्रारंभिक शिक्षा के स्तर पर समस्या उत्पन्न होती है। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अधिगम। ठीक है, अगला प्रश्न है कि बालकों की घर की भाषा एवं विद्यालय की भाषा होनी चाहिए। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तालमेल होना चाहिए। सही जवाब होगा तालमेल होना चाहिए। ठीक है, और अगला कि प्रोफेसर प्रोफेसर यश पाल की अध्यक्षता में यशपाल समिति का गठन किया गया। ठीक है, तो यहाँ पर समाप्त होते हैं पूरे के पूरे क्वेश्चन एमसीक्यू टाइप के। I hope आपको समझ में आया होगा। और भी क्वेश्चन है, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए वीडियो को यहीं पर हम डिसकंटिन्यू करेंगे। बाकी ये पूरी पूरी पीडीएफ आपको हमारे Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपको इस साल बड़े यानी कि क्वेश्चन के साथ आंसर भी वाले पीडीएफ चाहिए तो कमेंट में ज़रूर आप लोग बताएं, और साथ साथ में व्हाट्सअप Telegram पे ज्वाइन होकर व्हाट्सअप पे मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA 2nd semester education का पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको सेंड कर देंगे। ठीक है, ओके।